इसमें कहा गया है man moves in x y plane along the path shown, और ऐसा कौन सा पॉइंट है जहाँ पे average velocity in the same direction as is instantaneous. जब मतलब ऐसा कौन सा पॉइंट है जहाँ पे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी और एवरेज वेलोसिटी एक ही दिशा में है। ध्यान दीजिए कि ग्राफ नहीं है, ये कोऑर्डिनेट सिस्टम है, वाई है, ये वो स्पेस है जहाँ पे पार्टिकल चल रहा है। अब देखिए हम जानते हैं कि देखिए पार्टिकल ने पी से स्टार्ट किया, पी से सी पर एक टेंजेंट डाल दिया। अब आप जानते ये है कि किसी पॉइंट पे टेंजेंट वेलोसिटी टेंजेंट डायरेक्शन में होती है, तो सी पे जो वेलोसिटी होगी वो टेंजेंट की डायरेक्शन में ही होगी। अगर पाथ यहाँ से ऐसे चल रहा है तो वेलोसिटी इसी दिशा में होगी, और क्योंकि पी से सी तक का डिस्प्लेसमेंट भी इसी दिशा में है, तो पी से सी तक का डिस्प्लेसमेंट अगर इस दिशा में है तो एवरेज वेलोसिटी भी इसी दिशा में होगी। तो सी ही वो पॉइंट है जिस समय, जिस पॉइंट पर एवरेज वेलोसिटी और और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी सेम दिशा में है। तो इसका क्लियर आंसर सी है।